चमत कारिक है यह शाली ग्राम घर में रखेंगे तो होगा कल्याना भगवान विश्नु का प्रतीक यह पत्थर आज कल बहुत कम लोगों के घर में मिलता है शिवलिंग की तर शाली ग्राम भी बहुत दुरलव है अधिकतर शालीग्राम नेपाल के मुक्तिनाथ काली गंड की नदी के तट पर पाया जाता है काले और भुरे शालीग्राम के अलावा सफेद निले जोती युगत शालीग्राम का पाया जाना तो और भी दुरलब है पूर्ण शाली ग्राम में भगवान विष्णु के चक्र की आकरती अंकित होती है शाली ग्राम को घर में रख कर नित्य उसकी चंदन लगा कर पूजा करने से सुख, शांती और संबद्धी मिलती है शाली ग्राम की पूजा केसे करें घर में सिर्फ एक ही शालिग्राम की पूजा करना चाहिए विश्णु की मुर्ती से कहीं ज्यादा उत्तम है शालिग्राम की पूजा करना शालिग्राम पर चंदन लगा कर उसके उपर तूलसी का एक पत्ता रखा जाता है प्रति दिन शालिग्राम को पंचामरत से इसनान कराया जाता है जिस घर में शालिग्राम का पूजन होता रहता है उस घर में लक्ष्मी का सदेव वास रहता है शालिग्राम पूजन करने से अगले पिछले सभी जनमों के पाप नस्ट हो जाते हैं शालिग राम सत्विक्ता के प्रतिकें उनके पूजल में आचार विचार के शुद्ध का विशेश ध्यान रखा जाता है